हलो इस्टुडेंट गुड मॉरिंग वेलकम टू दा कंप्यूटर क्लास आए देखते हैं आज का क्या टॉपिक है कि नेट्वर्क टॉपपलोजी हम लोग पहले भी नेट्वर्क टॉपपलोजी पढ़े जिसमें टाइपम सब्सक्राइब और समय समय स्टुप अभी हम देखेंगे इस्टार टॉप पोँलोजी में कोई दूसर्यat सपनेख नहीं हीता जो यो भी system connect रहता है हूँ हब से connect रहता है ठीक है अभी हब absolute हो गया है market से अभी switch switch इसका जगा ले लिया है ठीक है क्योंकि इसमें switch में number of system अधिक हम लोग जोड सकते हैं तो यह हब जो है सारे system को connect रहे हुए क्या था कि एक सिस्टम को दूसरा सिस्टम से या तिसरा सिस्टम से information चाहिए होता था तो वो सारा सिस्टम से होते हुए last system में जाता था बट आब ऐसा नहीं है ठीक है तो देखें क्या इन स्टार्ट ओपोलोजी computer और its device are not directly linked to each other direct link नहीं है देख सकते हैं आप लोग figure में ठीक है एक सिस्टम दुसरे सिस्टम से direct link नहीं है एक centralized device है जिसका नाम में hub उससे connect है ठीक है बट दे आर connected वाया central network component called as hub hub से connect है ठीक है अब hub क्या करता है देखिए the hub act as central control and if a node wants to send data to other node एक computer दुसरे computer को information अगर send करना चाहता है तो it can send the same through the hub only hub को वो send करेगा फिर hub से भी दुसरे system receive करेगा ठीक है in this the whole network does not fail अगर इस तरह का टोपोलोजी में अगर एक system क्या बोल सकते हैं disappear होता भी है तो पूरा network क्या बोल सकते हैं fail नहीं होगा ठीक है even if any of the node is not working अगर एक node काम ना करे तो सारा कॉम सारा node काम करेगा ठीक है next हम लोग देखते हैं ring topology ring topology क्या होता है आप लोग figure में देखके भी समझ सक रहे होंगे कि एक system दूसरे system से दूसरे system तिसरा और तिसरा फिर first system से connect है ठीक है इसी तरह से इसका architecture किया जाता है बनाया जाता है ठीक है architecture होता है इन रिंग topology computer are placed in a circle of cable without any terminating कोई भी terminating नहीं है देख रहे होंगे है हर system एक दूसरे से connect है अपना adjacent side से ठीक है since there is no disconnected end every node has two neighbor for communication हर किसी के लिए दो नेवर है मतलब कि दो पडोसी है है दो system आमने सामने है adjacent system है ठीक है जो connect है all data travel through the ring clockwise और anti-clockwise कभी भी किसी भी system को अगर data चाहिए तो वो पूरा रिंग से होते हुए ही जाएगा ठीक है they each their destination in such topology sometimes the rate of data transmission is more मतलब data को जो transmission होता है इसमें कुछ-कुछ time लग जाता है ठीक है next हम लोग पढ़ते हैं tree topology tree topology में क्या होता है आप लोग देख सकते हैं figure से ही एक topology होता है उसी से connect other topology हो सकता है ठीक है tree topology combination the characteristics of linear bus and star topology ये तीनों को मिला कर इसका तीनों topology का characteristics को मिला कर एक topology बनाते हैं जिसका नाम है tree topology it consists of group of network connected to a bus और cable this topology allows for easy actions of an existing network कोई भी existing network है उससे connect कर देना जैसे पहले से बना हुआ है ring तो उसमें हम लोग linear connect कर दिये linear से फिर हम लोग star topology ये सारा topology को connect करते जाते हैं तब वो star sorry tree topology कहलाता है next हम लोग देखते हैं mesh topology में क्या होता है ये हर सिस्टम हर एक से connection establishment करता है आप लोग figure में देख सकते हैं एक सिस्टम आप जितना भी एक साथ 5 या 10 सिस्टम connect किये हैं तो वो 10 सिस्टम एक दूसरे से connect रहेगा इससे क्या wastage of wire है ठीक है और wastage of time है और यहां complication अधीक है ठीक है आप लोग figure में देख के समझ सकते हैं आईए इसका definition देखते हैं इन मेंस टोप लोजी एवरी नोड नोड के जगा आप सिस्टम समझ सकते हैं कम्प्यूटर समझ सकते हैं ठीक है एवरी नोड has dedicated point to point link to every other node message sent on a mesh topology can take any of the possible path from source to destination किसी को भी कोई भी message भेज सकता है source to destination जो जिसको भेज रहा जो भेज रहा है और जहां पहुंच रहा है ठीक है through the structure of the sorry through the structure of this connectivity look quite jumped up but it enable a faster flow of data in companion to other topology इसमें क्या होगा flow of data अधिक speed में होगा क्यों क्योंकि direct link है एक दूसरे system से यहां कोई भी sorry वाया नहीं है कि किसी through जाएगा जैसे कोई system किसी को message कर रहा है तो एक message को दूसरा system से तिसरा system से fourth system में वो जाएगा इसमें क्या है direct one system to one system system चले जाएगा ठीक है यह रहा topology topology यहां finish हो गया है ठीक है आप लोग इसको बढ़ियां से देखिएगा नहीं समझ में आगा मुझे what's up sorry what's up करिए या फिर call करिएगा हम इसको समझा देंगे आप लोगों को और अभी topology खतम हो गया नेक्स्ट हम लोग internet और intranet पढ़ाएंगे थैंक यू